हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह यानी कि क्लास ट्वेल्थ का विषय POLITICAL SCIENCE यानी कि राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान का अध्याय या पार्ट पहला जिसका नाम है शीत युद्ध का दौर। बच्चों, हमारा अध्याय शुरू करने से पहले हम देखेंगे कि POLITICAL SCIENCE यानी जो राजनीति विज्ञान होता है उसकी व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है और आधुनिक समय में राजनीति का संबंध किन-किन चीज़ों से है। राजनीति विज्ञान अंग्रेजी भाषा के पॉलिटिक्स शब्द का हिंदी रूपांतरण है, यानी कि जो राजनीति विज्ञान होता है उसे अंग-, इंग्लिश में पॉलिटिक्स कहते हैं और यह इसका हिंदी रू-, हिंदी रूपांतरण है, यानी पॉलिटिक्स को हिंदी में राजनीति विज्ञान कहते हैं। इसकी व्युत्पत्ति यूनानी ग्रीक भाषा के पॉलिस शब्द से हुई है जिसका तात्पर्य नगर राज्य से है। आधुनिक समय में राजनीति का संबंध राज्य सरकार और प्रशासन व्यवस्था के अंतर्गत समाज के विविध संदर्भ एवं संबंधों के व्यवस्थित क्रमबद्ध ज्ञान एवं अध्ययन से है। यानी कि बच्चों, राज्य और राज्य में शासन कर रही सरकार और सरकार, सरकार जो होती है वो किस प्रकार अपनी प्रशासन व्यवस्था को बनाए रखती है और उसकी जो प्रशासन व्यवस्था है वो किस प्रकार राज्य में निवास कर रहे समाज के विभिन्न, विभिन्न वर्गों को किस प्रकार प्रभावित करती है या किस प्रकार उन वर्गों पर प्रभाव डालती है, उसके क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान के अध्ययन से है। तो बच्चों, हमने देखा राजनीतिक राजनीति विज्ञान का अर्थ और उसकी व्युत्पत्ति और यह किस प्र-, इसका संबंध किन किन चीज़ों से है आधुनिक समय में। अब हम शुरू करते हैं हमारा पाठ जिसका नाम है शीत युद्ध का दौर। क्यूबा मिसाइल संकट। क्यूबा मिसाइल संकट क्या था? दो देश हैं, अमेरिका यूएसए यानी अमेरिका और सोवियत संघ यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ। अमेरिका जो है उसके पास एक द्वीपीय राष्ट्र है जिसका नाम है क्यूबा, और क्यूबा क्यूबा लेकिन इसके पास है, अमेरिका के तो पास स्थित था, लेकिन यह मित्र राष्ट्र किसका था? यह मित्र राष्ट्र यानी कि दोस्त किसका था? सोवियत संघ का था। तो सोवियत संघ का, सोवियत संघ इसको कूटनीतिक और वित्तीय सहायताएं उपलब्ध करवाता था। इसने क्या किया, सोवियत संघ ने यूएसए यानी कि अमेरिका पर आक्रमण करने की बजाय क्या किया, इसने यहाँ से इतनी दूर से इसके ऊपर आक्रमण नहीं किया, यूएसए के ऊपर इसने क्या किया, जो अपनी मिसाइलें थी, अपनी जो परमाणु मिसाइलें थी, उसने क्या किया, वो क्यूबा पर तैनात करवा दी। क्यूबा पर जब उसने मिसाइलें तैनात कर, करवा दी तो जो अमेरिका उसके सीधे निशाने पर आ गया, सीधे निशाने पर आ गया तो अम-, अमेरिका का खतरा बढ़ गया। अमेरिका, अमेरिका ने बहुत कोशिशें की, मतलब वहाँ के उनको ये उम्मीद थी कि वहाँ के जो सोवियत संघ के जो राष्ट्रपति है खुश्चेव मिसाइलें हटा लेंगे। उन्होंने गंभीरता दिखाई और उन्नीस सौ बासठ में जो सोवियत संघ ने क्यूबा पर जो मिसाइलें तैनात करी थी और जो you-, USA जो संकट महसूस कर रहा था, उसी को कहते हैं क्यूबा मिसाइल संकट।
तो चलिए बच्चों देखते हैं। क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ। क्यूबा अमेरिका के तट पर स्थित एक द्वीपीय देश था, लेकिन मित्र राष्ट्र क्यूबा सोवियत संघ का था, यानी कि वह दोस्त किसका था? सोवियत संघ का था, क्योंकि वह उसे कूटनीतिक और वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाता था। उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा पर सोवियत संघ ने अपनी परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी और उन्नीस सौ बासठ में सोवियत संघ ने क्या किया, जो क्यूबा उसका मित्र राष्ट्र था उसके पास उस, उसके पर मतलब क्यूबा राष्ट्र पर अपनी जो परमाणु मिसाइलें थी वहां पर तैनात करवा दी। क्यों? क्योंकि उस पर आ, मतलब अमेरिका पर क्यूबा से आक्रमण करना उसे नजदीक पड़ता और अगर वह सोवियत संघ से आक्रमण करता तो वह उसे दूर पड़ता, अमेरिका उसे दूर पड़ता। अमेरिका नजदीकी निशाने पर आ गया और क्यूबा पर जब सोवियत संघ ने अपनी मिसाइलें तैनात करवा दी तो अमेरिका नजदीकी निशाने पर आ गया। पर तीन उसके तीन हफ्ते बाद अमेरिका को भनक लगी और जो मिसाइलें उसने तैनात करवाई सोवियत संघ ने वहां पर, उसकी भनक अमेरिका को तीन हफ्ते बाद लगी। अमेरिका कुछ भी ऐसा करने से घबरा रहा था कि दोनों के बीच युद्ध हो जाए और जब अमेरिका नजदीकी निशाने पर आ गया तो अमेरिका ऐसी कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दे रहा था, मतलब उसे डर था कि अगर उसने कोई भी प्रतिक्रिया दी तो दोनों के बीच में युद्ध हो जाएगा, इसलिए वह ऐसी कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दे रहा था कि दोनों के बीच युद्ध हो। लेकिन फिर भी वे फिर भी वे अमेरिका जी तोड़ कोशिश कर रहा था कि जो खुश्चेव है वो मिसाइलें हटा ले, लेकिन फिर भी अमेरिका जो था वो जी तोड़ कोशिश कर रहा था कि खुश्चेव जो है यानी कि जो सोवियत संघ के जो राष्ट्रपति है वो मिसाइलें हटा ले। कैनेडी ने आदेश दिया, मतलब कैनेडी अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने आदेश दिया कि सोवियत संघ के जहाजों को क्यूबा क्यूबा तक आने से रोका जाए और उन्होंने आदेश दिया, अपने जंगी बेड़ों को आदेश दे दिया कि अब जो है ये जहाज जो परमाणु मिसाइलों के जो जहाज क्यूबा पर आ रहे हैं सोवियत संघ के, उन उन जहाजों को वहां तक आने से रोका जाए। ऐसा करके अमेरिका अपनी गंभीरता यानी वह दिखाना चाह रहा था कि वह युद्ध को लेकर सीरियस है। ऐसी स्थिति में लग रहा था कि युद्ध होकर रहेगा, शीत युद्ध का चरम बिंदु था। ऐसे में ऐसा लग रहा था कि युद्ध होकर रहेगा। बच्चों, युद्ध का अर्थ होता है कि लड़ाई और झगड़ा, और शीत युद्ध का होता है कि दोनों ही सक, दोनों ही तरफ युद्ध करने के लिए महाशक्तियां हो, दोनों ही एक दूसरे को बहुत हानि पहुंचा सकती हो, युद्ध की पूरी पूरी संभावनाएं हो, लेकिन किन्हीं कारणों से युद्ध ना हो पाए तो उसे कहते हैं शीत युद्ध। इसी घटना को क्यूबा मिसाइल संकट कहा जाता है। और इसी घटना को यानी कि जिस जिसने जिस प्रकार मतलब सोवियत संघ ने अपनी परमाणु मिसाइलें है ना क्यूबा पर तैनात करवा दी और वह मतलब उसने डायरेक्ट अमेरिका पर आरक्षण नहीं किया, प्रत्यक्ष रूप से उसने क्या किया, क्यूबा पर मिसाइलें तैनात करवाई क्योंकि वो उसके नज़दीक पड़ता। और इसी संकट को क्या कहते हैं, क्यूबा मिसाइल संकट कहते हैं। सारी दुनिया भयानक स्थिति से घबरा गई थी। अंततः दोनों महाशक्तियों ने युद्ध टालने का फैसला किया और सारी जो दुनिया थी, सारा विश्व इस भयानक स्थिति से घबरा गया था कि दोनों ही महाशक्तियां हैं और अगर इन दोनों के बीच में परमाणु युद्ध हुआ तो इस जो स्थिति है उसका जो परिणाम होगा वो सारे विश्व को देखना पड़ेगा या उसे भोगना पड़ेगा। तो सारी दुनिया विश्व घबरा गई थी। अंततः दोनों महाशक्तियों ने युद्ध टालने का फैसला किया और संभावनाएं, युद्ध की पूरी पूरी संभावनाएं होने के बाद अंततः दोनों महाशक्तियां यानी कि अमेरिका और सोवियत संघ ने फैसला किया कि हमारे बीच में युद्ध नहीं होगा, यानी कि विश्व को तीसरे विश्व युद्ध का सामना नहीं करना पड़ा। अब देखेंगे बच्चों पहला विश्व युद्ध। तो पहला विश्व युद्ध कब हुआ था? 1914 से 1918। और दूसरा विश्व युद्ध कब हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच। यह उन यह दू, जो दूसरा विश्व युद्ध हुआ वह दो शक्तियों के मध्य हुआ, दो राष्ट्रों के मध्य हुआ। पहला था मित्र राष्ट्र और दूसरे थे धुरी राष्ट्र। बच्चों मित्र राष्ट्र में कौन कौन से देश आते थे? बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जब ये पूछा जाता है तो इस प्रकार पूछा जाता है कि मित्र राष्ट्र में आने वाले देशों के नाम बताइए, तो आप इसे ध्यान से पढ़ें। मित्र राष्ट्र में कौन कौन से देश आते हैं? अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और जो सोवियत संघ। जैसा कि बच्चों हम देख सकते हैं कि दूसरे विश्व युद्ध में ये जो जो देश थे अमेरिका और सोवियत संघ, ये है मित्र राष्ट्र थे और जो जिसके खिलाफ इन्होंने युद्ध युद्ध हुआ था, यानी जब दोनों शक्तियां जो लड़ी थी वो कौन कौन सी थी? धुरी राष्ट्र। यानी दूसरे विश्व तक विश्व युद्ध तक अमेरिका और सोवियत संघ मित्र राष्ट्र थे और इन्होंने मिलकर दूसरे यानी कि धुरी राष्ट्र का सामना किया था। और धुरी राष्ट्र में जर्मनी, इटली और जापान थे। जापान पर परमाणु हमला। अमेरिका ने जापान के दो शहरों पर परमाणु बम गिरा दिए, यानी कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका था उसने क्या किया कि जापान के दो शहरों पर परमाणु बम गिरा दिए। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा में और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी में गिराए। और जो बच्चों जो उन्होंने ये बम गिराए उनको क्या, जो परमाणु बम गिराए उनको क्या नाम दिया गया? इसको लिटिल बॉय और इसको फिटमैन नाम दिया गया। बच्चों इन जो परमाणु बम थे उनकी कैपेसिटी यानी कि जो क्षमता थी वो 15 से 21 किलो टन थी दोनों की। इसके बाद अमेरिका की बहुत आलोचना हुई और पूरे विश्व ने, यानी कि जब उसने ऐसा किया कि बहुत कि उसने क्या किया कि जापान पर परमाणु बम गिरा दिए तो पूरे विश्व ने, पूरी दुनिया ने उसकी आलोचना की। वो आलोचना यह थी कि जब जापान आत्मसमर्पण करने वाला था तो ऐसे में बम गिराने की आवश्यकता नहीं थी, कि जब वो आत्मसमर्पण कर ही रहा था तो आप लोगों को बम गिराने की आवश्यकता नहीं थी। पूरे विश्व ने उसकी आलोचना की, बुराई की। अमेरिका ने अपने पक्ष में कहा, मतलब अमेरिका ने सफाई देते हुए ये कहा, द्वितीय विश्व युद्ध जल्दी समाप्त करने और आगे की जनहानि को रोकने के लिए, मतलब अमेरिका ने कहा कि मैंने क्या किया कि द्वितीय विश्व युद्ध जो हो रहा था उसको जल्दी खत्म करने के लिए और आगे आगे की जनहानि को रोकने के लिए मैंने जापान पर परमाणु बम गिरा दिया ताकि युद्ध जल्दी खत्म हो जाए। अमेरिका के उद्देश्य, लेकिन लेकिन उसके प्रमुख उद्देश्य क्या थे परमाणु बम गिराने के जापान पर? उसके उद्देश्य थे, अमेरिका सोवियत संघ को दिखाना चाहता था कि अमेरिका ही एकमात्र महाशक्ति है, यानी कि साबित करना चाहता था, सोवियत संघ को दिखाना चाहता था कि वही एक, मतलब अमेरिका ही एक महाशक्ति है, यानी वही शक्तिशाली राष्ट्र है।
अपरोध, बच्चों अपरोध एक शब्द है जिसका हम अर्थ देखेंगे कि इसे क्या तात्पर्य है। अपरोध को रोक और संतुलन भी कहते हैं। जब दोनों ही पक्ष बहुत ताकतवर हो और एक दूसरे को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हो तो ऐसे में कोई भी देश युद्ध का खतरा मोलना नहीं चाहेगा। जैसे कि बच्चों यूएसए, हमने देखा कि यूएसए और यूएसएसआर ये दोनों ही महाशक्तियां थी और अगर इन दोनों के बीच में परमाणु युद्ध होता तो इससे विश्व को बहुत हानि उठानी पड़ती। तो बच्चों जब दोनों ही पक्ष बहुत ताकतवर हो, यानी कि जब दोनों ही शक्तियां जिनके बीच में युद्ध होने की संभावना है वह दोनों ही बहुत ताकतवर हो और दोनों ही एक दूसरे को बहुत युद्ध पहुंच, बहुत नुकसान पहुंचा सकती हो युद्ध से, तो कोई भी, कोई भी राष्ट्र या कोई भी शक्ति ये नहीं चाहेगी, मतलब युद्ध का खतरा मोलना नहीं चाहेगी। तो कोई भी ये नहीं चाहेगा कि युद्ध का खतरा हम ले ले। अमेरिका और सोवियत संघ दोनों ही ताकतवर थे और इसी के कारण दोनों के बीच में युद्ध नहीं हुआ और विश्व तीसरे युद्ध से बचा रहा। बच्चों कभी-कभी क्या होता है कि जैसे कोई कमजोर राष्ट्र है, तो जैसे एक कमजोर है और एक शक्तिशाली है तो युद्ध हो जाएगा, कमजोर राष्ट्र हार जाएगा और जो शक्तिशाली राष्ट्र है वो जीत जाएगा, तो उसे हम कहते हैं युद्ध। और जब बच्चों शीत युद्ध जब शब्द आ जाता है तो हमारे युद्ध का अर्थ ही बदल जाता है, यानी जो युद्ध शब्द है उसका अर्थ ही बदल, बदल जाता है। बच्चों जैसा भी, जैसा कि आप लोगों को पता है युद्ध का अर्थ होता है लड़ाई या झगड़ा, लेकिन शीत युद्ध का क्या होता है बच्चों, जब दोनों ही स-, दोनों ही तरफ युद्ध करने के लिए बड़ी-बड़ी महाशक्तियां हो और दोनों को ही, दोनों के युद्ध करने से वह दोनों को ही एक दू-, दोनों को ही मतलब एक दूसरे को हानि बहुत ज़्यादा मात्रा में पहुंचा सकती हो, युद्ध की पूरी पूरी संभावनाएं हो, लेकिन किन्हीं कारणों से युद्ध टल जाए, यानी कि जब युद्ध ना हो पाए तो उसे कहते हैं शीत युद्ध। यानी कि युद्ध का मतलब लड़ाई झगड़ा, और शीत युद्ध का अर्थ है कि जब लड़ाई की पूरी पूरी संभावनाएं हो, दोनों शक्तियां एक दूसरे को हानि पहुंचा सकती हो, लेकिन दोनों ही जो राष्ट्र है वो खतरा न मोलना चाहे, यानी कि किसी किन्हीं कारणों से वह युद्ध टल जाए तो उसे कहते हैं शीत युद्ध। दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ। बच्चों दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ क्या था देखते हैं। ये था बच्चों यूएसए और ये था यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ। तो बच्चों यहाँ पे क्या हुआ कि विश्व जो था वो दो ध्रुवों में, दो ध्रुवों में बंटना शुरू हो गया। जर्मनी का आधा हिस्सा संयुक्त राज्य अमेरिका के हिस्से में चला गया और यूएसएसआर और आधा हिस्सा यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ में चला गया। तो बच्चों क्या हुआ, जो ये जो दीवार खींची गई इसे कहते हैं बर्लिन की दीवार। और बच्चों, जो हिस्सा जो हिस्सा सोवियत संघ के हिस्से में आया उसे कहा गया पूर्वी खेमा, और जो संयुक्त राज्य अमेरिका के हिस्से में आया उसे क्या कहा गया? पश्चिमी खेमा। यानी कि जो विश्व था वो दो ध्रुवों में बट गया था, दो ध्रुवीय की, दो ध्रुवीयता की शुरुआत हो चुकी थी, और यह जिन भागों में बटा उसे पूर्वी खेमा जो सोवियत संघ के हिस्से में आया, जो अमेरिका के हिस्से में आया उसे पश्चिमी खेमा कहा गया। दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ। दोनों महाशक्तियों ने विश्व के विभिन्न हिस्सों पर अपना प्रभाव बढ़ाना शुरू कर दिया, यानी कि दोनों महाशक्तियां अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ ने विश्व के विभिन्न हिस्सों पर अपना प्रभाव बढ़ाना शुरू कर दिया। यहीं से दो ध्रुवीयता की शुरुआत हो चुकी थी। दुनिया दो भागों में बांटी जा रही थी। बंटवारा यूरोप महाद्वीप से शुरू हुआ और हमने देखी थी बच्चों बर्लिन की दीवार, यानी जो ये दीवार खींची गई जर्मनी पे, जिससे जिस दीवार ने जर्मनी को दो हिस्सों में बांट दिया, पहला जो था वो पूर्वी खेमे में आ गया और दूसरा जो था वो पश्चिमी खेमे में आ गया। तो जो दीवार खींची गई उसे कहते थे बर्लिन की, यानी कहते हैं उसे बर्लिन की दीवार। दो खेमे बन गए, पूर्वी खेमा और पश्चिमी खेमा। पूर्वी खेमे यूएसएसआर सोवियत संघ और पश्चिमी खेमा अमेरिका यूएसए। छोटे देशों को महाशक्तियों में शामिल होने से क्या लाभ था? यानी कि बच्चों जो छोटी शक्तियां थी, जो छोटे देश थे वो महाशक्तियों में, यानी जो बड़े बड़े खेमों में या बड़े बड़े महाशक्तियां महारा महाशक्तियां जो थी, यानी कि जो सोवियत संघ या यूएसए जैसी शक्तियां थी, उनमें शामिल होने से उसे क्या लाभ होते हैं? तो बच्चों जब छोटे देश होते हैं या छोटे राष्ट्र होते हैं जो बड़ी शक्तियों में शामिल हो जाते हैं, तो वो बड़ी जो शक्तियाँ होती है, महाशक्तियाँ होती है, वो उन्हें सुरक्षा का वादा देती है। यानी कि जब उन पर कोई राष्ट्र या कोई भी शक्ति अगर आक्रमण कर देगी तो वह उससे उसकी उसमें उसकी मदद करेंगे, उसकी सहायता करेंगे, उसे सभी तरीके की मदद मदद करेंगे। और वह महाशक्तियाँ जो थी वो वो जो छोटे से देश पर आक्रमण है, जो उसके जो उसके अंडर में आता है या उसके साथ जो उनके साथ जो जिनका गठबंधन है उस पर आक्रमण करेगा कोई देश, तो वह उसे अपने पर आक्रमण आक्रमण मानेगा और महाशक्तियाँ उसे पूरी पूरी मदद देंगे, यानी उसे सुरक्षा का वादा देंगे। आर्थिक मदद, और बच्चों जब छोटे देशों को आर्थिक सहायता की आवश्यकता होगी तो जो महाशक्तियां हैं वो उन्हें आर्थिक मदद भी देंगी। सैन्य सहायता, और सैन्य सहायता यानी जब कोई अगर आवश्यकता पड़ने पर उन्हें सैन्य सहायता, यानी कि अगर उन्हें सैनिकों की या हथियारों की आवश्यकता हुई तो वह भी उन्हें उपलब्ध करवाएंगी बड़ी महाशक्तियां। बच्चों नाटो क्या है? बच्चों नाटो अमेरिका के द्वारा बनाया गया है। नाटो का पूरा नाम नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है। इसे हिंदी में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन कहते हैं।
इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में हुई। सभी सदस्य मिलजुल कर रहेंगे। इसका उद्देश्य था एक दूसरे की मदद करेंगे, अगर एक पर हमला होगा तो उसे अपने ऊपर हमला माने और फिर मिलजुल कर मुकाबला करेंगे। बच्चों, नाटो ये अमेरिका के द्वारा बनाया गया है और 4 अप्रैल 1950 को इसकी स्थापना हुई। इसका उद्देश्य ये था कि अगर जैसे भी जैसे कि पूर्वी खेमे में कोई भी देश आ रहा था, जैसे सारे मतलब जो पस, जो पूर्वी खेमे सोवियत संघ के अंडर में जितने भी देश आ रहे थे, उसमें अगर किसी भी छोटे से देश पर अगर किसी कोई हमला कर देगा या कोई भी जो सोवियत संघ के कोई जो देश थे वो अगर पश्चिमी खेमे अमेरिका पर कोई भी किसी भी देश पर हमला कर देते हैं तो नाटो यानी कि पश्चिमी देश जो थे जैसे कि अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका, उसे अपने पर यानी पूरे देश पर महाशक्ति पर हमला मानेगा और सोवियत संघ का मुकाबला करेगा। इसी के बदले में यानी नाटो के बदले में, नाटो के बराबर उन्होंने सोवियत संघ ने फिर उसके बाद में कौन सी संधि बना दी? सोवियत संघ ने 1955 में वार्सा की संधि बनाई और इसका उद्देश्य क्या था कि जो पश्चिमी खेमे के देश थे उनका मुकाबला करना, यानी कि नाटो का, नाटो में शामिल जितने भी देश थे उनका मुकाबला करना। अब देखते हैं बच्चों सीटो व सेंटो के सेंटो में क्या अंतर है और इनके बारे में हमें बताना है। सीटो पूरा नाम South East Asia Treaty Organisation था। स्थापना इसकी उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। उद्देश्य साम्यवादियों की विस्तारवादी नीतियों से दक्षिणी पूर्वी एशियाई की रक्षा करना। सेंटो स्थापना 1955 में हुई। इसका पूरा नाम सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन था। उद्देश्य इसका सोवियत संघ को मध्य पूर्व से दूर रखना और साम्यवाद के प्रभाव प्रभाव को रोकना। महाशक्ति छोटे देशों के साथ गठबंधन क्यों बनाते थे? यानी कि जो महाशक्तियां, जो बड़ी बड़ी शक्तियां थी, वह छोटे देशों को अपने साथ क्यों मिलाती थी, क्यों उनको अपने साथ शामिल करती थी, क्या कारण थे? बच्चों महत्वपूर्ण संसाधन। बच्चों क्या था कि कई छोटे छोटे राष्ट्र जो थे उनमें और जो अभी अभी हाल ही में स्वतंत्र राष्ट्र जो हुए थे उनमें कई राष्ट्र ऐसे थे जिनमें बहुत सारे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन भी उपलब्ध थे, तो वह उसका उपयोग मतलब अपने उसका लाभ अपने अनुसार ले सकते थे, क्योंकि छोट जो जो राष्ट्र थे वो उनका लाभ सही सही प्रकार से नहीं ले पा रहे थे, तो वह महाशक्ति उनको अपने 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 साथ उनका गठबंधन करती, उन्हें अपने आप में शामिल करती, वह उसका लाभ उठा सकती थी। और सैनिक ठिकाने, तो बच्चों महाशक्तियाँ जो थी जो छोटे छोटे देशों में क्या कर सकती थी, अपने सैनिक ठिकाने छोड़ सकती थी, जिससे वह दुश्मन राष्ट्र या दुश्मन महाशक्ति पर मतलब नजर रख सके या अपने सैनिक ठिकाने वहां पर छोड़ सके। भू क्षेत्र, और भाई बच्चों कई कई राष्ट्रों का जो भू क्षेत्र था, जो जमीन थी, वो उनके महाशक्तियों के महाशक्तियों के अंदर आ जाती है, वह उस पर अपना अधिकार जमा पाते थे। आर्थिक मदद, और महाशक्तियों को छोटे छोटे राष्ट्रों से या छोटे छोटे देशों देशों से बहुत आर्थिक मदद भी मिलती थी।
शीत युद्ध के दायरे समझाओ। बच्चों, हमने क्या देखा कि शीत युद्ध क्या होता है कि जब दोनों ही तरफ युद्ध करने के लिए बड़ी-बड़ी महाशक्तियां हो, दोनों ही एक दूसरे को युद्ध पहुंचा सकती हो और बहुत ज़्यादा जान माल की हानि की संभावना हो, दोनों के बीच में युद्ध की पूरी पूरी संभावनाएं हो, लेकिन युद्ध किन्हीं कारणों से टल जाए या दोनों जो शक्तियां है वो युद्ध टाल दे, तो वो क्या होगा? शीत युद्ध होगा। अब हम देखेंगे शीत युद्ध के दायरे। विरोधी खेमों में बटे देशों के बीच अवसर में संकट आए, यानी कि जो देश विरोधी खेमों यानी कि पूर्वी खेमों और पश्चिमी खेमों में जो देश बट, बट गए थे उनके बीच अवसरों में संकट आए। युद्ध हुए तथा कुछ जगह युद्धों की संभावना बनी रही, लेकिन विश्व परमाणु युद्ध से बचा रहा। यानी कि युद्ध हुए, कुछ जगह युद्धों की संभावनाएं भी बनी रही, लेकिन विश्व जो था वो परमाणु युद्ध से बचा रहा। कोरिया, वियतनाम एवं अफगानिस्तान में व्यापक हानि हुई, फिर भी विश्व युद्ध नहीं हुआ। शीत युद्ध के दौरान अनेक संकट सामने आए, खूनी लड़ाइयाँ हुई, लेकिन इन खूनी लड़ाइयों ने तीसरे विश्व युद्ध का रूप नहीं लिया। यानी खूनी लड़ाई यानी बहुत सारी लोगों की जानें गई, खूनी लड़ाइयाँ हुई, लेकिन इन खूनी लड़ाइयों ने फिर भी अंततः तीसरे विश्व युद्ध का रूप नहीं लिया। दोनों महाशक्तियां अमेरिका व सोवियत संघ कोरिया में 1950 से उन्नीस सौ तिरपन, बर्लिन में उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ बासठ, कांगो में 1960 के दशक के प्रारंभ में सीधे मुठभेड़ की स्थिति में आ गए थे। 1960 के दशक में दोनों महाशक्तियों ने किन किन संधियों पर हस्ताक्षर किए? तो बच्चों, जब दोनों ही महाशक्तियों को लगा कि अगर हम दोनों युद्ध करेंगे तो परमाणु जो बम होंगे जिनसे हम युद्ध करेंगे उनसे हम दोनों ही राष्ट्रों को बहुत हानि उठानी पड़ेगी और हमारा जो राष्ट्र है वो काफ़ी साल पीछे चला जाएगा या हमें भी इसकी हानि उठानी पड़ेगी, क्योंकि दोनों ही जो राष्ट्र है, दोनों ही जो महाशक्ति है वो शक्तिशाली है। तो इन्होंने क्या विचार किया, इन संधियों, कुछ इन्होंने संधियां बनाई और उन पर हस्ताक्षर किए। पहली जो संधि थी परमाणु परीक्षण प्रतिबंध की संधि, यानी कोई भी बिना बिना आवश्यकता के परमाणु परीक्षण नहीं करेगा, उसके परीक्षण पर प्रतिबंध लगा दिया, यानी कि कोई भी परमाणु बम नहीं बनाएगा और उनका परीक्षण नहीं करेगा बिना आवश्यकता के। परमाणु अप्रसार की संधि, और परमाणु जो बम है जिनका उत्पादन या बना रहे हैं उत्पादन कर रहे हैं उनको बंद कर देंगे, यानी कि परमाणु अप्रसार की संधि। और तीसरी थी परमाणु प्रक्षेपास्त्र परिसीमन की संधि। दो ध्रुवीय को दो ध्रुवीयता को चुनौती गुट निरपेक्षता, यानी कि बच्चों जब जब विश्व जो था यानी दुनिया जो थी दो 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 ध्रुवों में बट, दो खेमों में बट रही थी, तो गुट निरपेक्षता यानी कि एक एक मतलब दो ऑप्शन तो मतलब थे, दो उनके पास अवसर थे कि या तो वह पूर्वी खेमे में चले जाए या पश्चिमी खेमे में चले जाए। और गुट निरपेक्षता, और तीसरा विकल्प उनके पास ये था कि वह गुट गुट बना ले और वह उन दोनों में ही ना जाए, दोनों ही खेमों से अलग रह जाए, यानी कि गुट निरपेक्षता। जब विश्व दो गुटों में, दो ध्रुवों में बट रहा था, तो ऐसे में गुट निरपेक्षता आंदोलन ने एशिया, अफ्रीका, लातिनी अमेरिका के नए स्वतंत्र देशों को एक तीसरा विकल्प दिया। यानी कि जब जब विश्व दो ध्रुवों में, पश्चिमी खेमा और पूर्वी खेमे में बट रहा था, तो उन्होंने एक आंदोलन मतलब गुटनिरपेक्ष आंदोलन ने क्या किया कि जो छोटे छोटे जो राष्ट्र थे, जो अभी स्वतंत्र हुए थे, उनको तीसरा विकल्प भी दे दिया कि आप अगर इन दोनों में शामिल नहीं होना चाहते तो आप गुटनिरपेक्ष आंदोलन के, गुटनिरपेक्ष आंदोलन करके आप अलग रहो, ना तो पश्चिमी खेमे में शामिल हो आप और ना ही पूर्वी खेमे में। गुटनिरपेक्ष आंदोलन, कई देश जिन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन का सहयोग किया वो अलग रहे, यानी कि ना पूर्वी खेमे में गए ना पश्चिमी खेमे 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 में गए। उनके संस्थापक कौन कौन थे? Yugoslavia, Josip Broz Tito, Bharat के थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के थे गमाल अब्दुल नासिर, इंडोनेशिया के थे सुकर्णो और घाना के थे क्वामे एनक्रूमा। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन कब हुआ बच्चों? 1961 में बेलग्रेड में हुआ और इसमें तब 25 सदस्य देश शामिल हुए थे। उसके बाद में यह उसका चौदहवां सम्मेलन 2006 हवाना क्यूबा में हुआ और उसमें 116 सदस्य देश थे और 15 पर्यवेक्षक देश थे। बच्चों, इसके बाद में भी यह सम्मेलन हो चुका है। तो कब हुआ था ये? 2016 में हुआ था। इसमें 120 सदस्य देश थे और 17 पर्यवेक्षक देश शामिल थे। गुटनिरपेक्षता की नीति को अपनाने से भारत को क्या लाभ हुए? मतलब गुटनिरपेक्षता की नीति यानी कि जो जो है ना भारत जो देश था वो ना पूर्वी खेमे में गया ना पश्चिमी खेमे में गया, उसने अपनी वो गुट गुट बना के वह अलग विकल्प उसने चुन लिया, तो उसकी उससे क्या लाभ हुए भारत को? भारत का अंतर्राष्ट्रीय फैसले स्वतंत्र होकर ले पाया, यानी जो भारत जो देश था वो अंतर्राष्ट्रीय फैसले स्वतंत्र होकर ले पाया, यानी उस पर ना पूर्वी खेमे का दबाव था ना पश्चिमी खेमे का दबाव था, वह फैसले स्वतंत्र होकर ले पाया। अपने हितों को ध्यान में रखकर फैसले ले, ले, ले सका, यानी उस पर किसी का दबाव या किसी का किसी तरीके का कोई अधिकार नहीं था, तो वह अपने फैसले भी खुद के हितों में ध्यान रखकर, खुद के हितों को ध्यान में रखकर ले सका। भारत हमेशा ऐसी स्थिति में रहा, अगर एक महाशक्ति उसके खिलाफ जाए तो वह दूसरी महाशक्ति में जा सकता था। मतलब भारत ने गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाई और वह ऐसी स्थिति में रहा कि अगर एक देश अगर उसके खिलाफ चला जाए, यानी एक महाशक्ति से अगर उसे नुकसान हो तो वह दूसरी महाशक्ति में जाकर शामिल हो जाए। ऐसे में ना कोई भारत पर धौंस जमा सकता था और ना ही कोई बेफिक्र रह सकता था, यानी कि ऐसे में ना तो कोई भारत पर धौंस जमा सकता था, ना उस पर कोई अधिकार जमा सकता और ना ही बेफिक्र रह सकता था कि अगर पूर्वी खेमा अगर उस पर धौंस जमाता तो वह पश्चिमी खेमे में चला जाता, और अगर वह पश्चिमी खेमे में चला जाता तो पूर्वी खेमा बे मतलब या पश्चिम पूर्वी में चला जाता, तो दोनों बेफिक्र भी नहीं रह सकते थे, क्योंकि उनको ये डर था कि अगर हमने इस पर धौंस जमाई या इस पर अधिकार जमाया तो यह दूसरे खेमे में चला जाएगा। भारत गुटनिरपेक्षता की नीति दोबारा अपनाकर दोबारा गुलाम होने से बचा। जैसा कि बच्चों हमें पता है कि हमारा भारत देश है वो अंग्रेजों के पहले गुलाम रह चुका है, तो गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाकर वह दोबारा गुलाम होने से बचा। और कई नव स्वतंत्र राष्ट्र, यानी जो कई नए नए स्वतंत्र बाकी जो देश थे, जो राष्ट्र थे, उनको भी उन्होंने आ, मतलब गुलाम होने से बचाया।
भारत की गुटनिरपेक्षता नीति की आलोचना किस प्रकार की गई है? यानी कि बच्चों, भारत को गुटनिरपेक्षता की नीति से बहुत लाभ तो हुए हैं, लेकिन फिर भी इसकी आलोचना की गई है। वो किस प्रकार की गई है देखते हैं। तो आलोचकों ने, आलोचना करने वालों ने कहा है कि भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति सिद्धांत विहीन है। बच्चों, कई आलोचक आलोचकों ने ये कहा है कि भारत की जो गुटनिरपेक्षता की नीति है वह सिद्धांत, उसमें सिद्धांत विहीन है। वह सिद्धांत मतलब जो सिद्धांत है वह उसमें है ही नहीं। भारत अपने राष्ट्रीय हितों को साधने के लिए महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय फैसले लेने से बचता है और भारत जो अपने अपने राष्ट्रीय मतलब खुद के हितों को साधने के लिए महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय फैसले लेने से बचता है। भारत के व्यवहार में स्थिरता नहीं है, मतलब भारत के व्यवहार में स्थिरता नहीं है। आलोचक कहते हैं कि भारत ने उन्नीस सौ इकहत्तर में सोवियत संघ के साथ मित्रता की संधि की और वह गुटनिरपेक्षता की नीति के खिलाफ है। जैसा कि बच्चों हम सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान का, पाकिस्तान से हमारा युद्ध हुआ था तो हमने सोवियत संघ से मदद मांगी थी। तो आलोचकों ने क्या कहा कि हम तो सोवियत संघ के भारत जो है वो सोवियत संघ के साथ मिल चुका है और यह मतलब गुटनिरपेक्षता के खिलाफ है और ये ये गुटनिरपेक्षता का ढोंग कर रहा है, ये ये हमें दिखाने के लिए गुटनिरपेक्षता में शामिल है, लेकिन ये सोवियत संघ का मित्र है और इसने सोवियत संघ के साथ संधि कर रखी है। कुछ ने तो यहाँ तक कह दिया कि भारत सोवियत संघ में शामिल है और गुटनिरपेक्षता का ढोंग कर रहा है, और कुछ आलोचक आलोचकों ने तो ये कहा था, कह दिया कि है ना वह ढोंग कर रहा है गुटनिरपेक्षता का, यानी कि उसने तो सोवियत संघ के साथ संधि कर रखी है, यानी कि वह सोवियत संघ के खेमे में शामिल है और वह गुटनिरपेक्षता का ढोंग कर रहा है। गुटनिरपेक्षता ना तो पृथकवाद है या नानी, यानी जो गुटनिरपेक्षता है, यानी कि जो गुटनिरपेक्षता है वो ना तो पृथकवाद है, यानी कि ना तो वो अलग है, अलगाव उसमें ना तो अलगाव है ना ही तटस्थता, यानी कि वह ना स्थिर है। तो पृथकतावाद वह किस प्रकार नहीं है और तटस्थतावाद वह किस प्रकार नहीं है, देखते हैं। पृथकवाद का अर्थ होता है अपने आप को अंतर्राष्ट्रीय मामलों से काट कर रखना। बच्चों जो पृथकवाद होता है उसका अर्थ होता है कि अपने आप को मतलब अपने देश को अंतर्राष्ट्रीय मामलों से काट कर, यानी उसे अपना अंतर्राष्ट्रीय मामलों से कोई मतलब ही नहीं रहता। और तटस्थता का अर्थ होता है कि मुख्यतः युद्ध में शामिल ना होने की नीति का पालन करना, यानी कि युद्ध में हम नहीं शामिल होने की नीति का मतलब हम नहीं युद्ध में शामिल मतलब हम नहीं होंगे और उस नीति का पालन करना, अर्थात किसी दूसरे देश से कोई मतलब नहीं रखना। और पृथकवाद, पृथकतावाद का अर्थ, अलगाववाद का अर्थ होता है कि किसी दूसरे देश से हमें कोई मतलब नहीं है। और तटस्थता का वाद, तटस्थता का अर्थ होता है तटस्थता की नीति पा, पालन करने वाले देश के लिए यह जरूरी नहीं होता कि वो युद्ध को समाप्त करने में मदद करे। और जो जो देश मतलब जो जो गुटनिरपेक्षता है वह तटस्थता है, वो उसका कोई भी मतलब ये वह पालन नहीं करेगी या कोई ज़रूरी नहीं होता कि वह युद्ध को समाप्त करने में मदद करेगी। अठारह सौ सत्तासी ने से 1914 तक अमेरिका ने पृथकवाद की नीति अपनाकर अपने आप को दुनिया से अलग रखा। और जो अमेरिका था उसने उन्नीस सौ अठारह ओ सत्रह सौ सत्तासी से 1914 तक अमेरिका अमेरिका ने उसे सबसे मतलब सभी राष्ट्रों से, सभी देशों से उसे या दुनिया से उसे अलग रखा, खुद को दुनिया से अलग रखा। ऐसे अब देखते हैं तटस्थता। ऐसे देश ना तो युद्ध में शामिल होते हैं, ना ही युद्ध के सही गलत होने के बारे में कोई पक्ष पक्ष लेते हैं। यानी बच्चों वे कुछ कुछ नहीं बोलते, जो तटस्थता यानी जो कुछ नहीं बोलते ना वो युद्ध में शामिल होते हैं, ना युद्ध के सही गलत होने पर कोई कमेंट देते हैं, ना अपने विचार प्रकट करते हैं। पृथकतावाद, लेकिन गुटनिरपेक्ष देशों ने पृथकवाद की नीति नहीं अपनाई, लेकिन जो गुटनिरपेक्ष जो देश थे उन्होंने पृथकवाद की नीति नहीं अपनाई। लेकिन गुटनिरपेक्ष जो पृथक तटस्थता देखते हैं, लेकिन गुटनिरपेक्ष देशों ने तटस्थता का पालन नहीं किया और इसने भी पालन नहीं किया गुटनिरपेक्ष देशों ने। पृथकवाद यानी कि अलग अलगाववाद। शांति और स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रतिद्वंदी गुटों में समझौते कराने में सक्रिय भूमिका निभाई। और इन्होंने क्या किया, मतलब जो प्रतिद्वंदी थे, जो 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 राष्ट्र युद्ध कर रहे थे, उनमें समझौता कराने में पृथकतावाद यानी उसमें पृथकतावाद के रूप में उन्होंने अपना अपना मैं अपना सहयोग दिया और उन्होंने सब उनके बीच में प्रतिद्वंदी गुटों के बीच में समझौता करने में सक्रिय भूमिका निभाई। और तटस्थतावाद में कई कारणों से गुटनिरपेक्ष देश युद्ध में शामिल हुए और कई कारण ऐसे थे कि जो गुटनिरपेक्ष जो देश थे, यानी कि जो पूर्वी खेमे और पश्चिमी खेमे में जो देश नहीं गए थे, उन्होंने वो भी युद्धों में मतलब देशों कई युद्धों में वे शामिल हुए। इन देशों ने युद्ध को टालने में दूसरे देशों की मदद करने का प्रयास किया और उन्होंने क्या किया, कई देशों मतलब कई देशों ने युद्ध को टालने में, कई देश ऐसे भी थे जिन्होंने दूसरे देशों की युद्ध मदद मदद की और युद्धों को टालने में भी उनका सहयोग दिया, उनकी मदद की सहायता करी। उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ के व्यापार एवं विकास से संबंधित सम्मेलन अक्टांड में towards a new trend policy for development नाम से एक रिपोर्ट छपी। यानी कि बच्चों उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ के व्यापार विकास से सम्मे, जो सम्मेलन हुआ उसमें एक रिपोर्ट छपी जिसका नाम था towards a new trend policy for development. इस रिपोर्ट में निम्नलिखित बातें समझाई गई। अल्प विकसित देशों का अपने प्राकृतिक संसाधनों पर नियंत्रण होना होगा। यानी कि बच्चों जो अल्प विकसित देश होते हैं, यानी कि जो गरीब या कमजोर देश होते हैं, उनका अपने प्राकृतिक संसाधनों, उनके जो प्राकृतिक संसाधन हैं, जो उनको प्राकृतिक की देन है, उन पर उनका नियंत्रण होगा। यानी कि वह उनका ज़्यादा उपयोग नहीं करेंगे, कम भी उपयोग नहीं करेंगे, उसकी एक समय मतलब एक सीमा के अनुसार उनका प्रयोग करेंगे और उनका लाभ लेंगे। इन देशों की पहुंच पश्चिमी देशों के बाजारों तक होगी और इन देशों की जो पहुंच है, मतलब ये अपना उत्पादन या अपना सामान सामान अमेरिका के जो संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी देशों तक को बाजारों तक बेच पाएंगे।
पश्चिमी देशों से मंगाई जा रही प्रौद्योगिकी की लागत कम होगी। बच्चों, हमने देखा कि अल्प विकसित गरीब और कमजोर देश होते थे तो उनमें इस प्रकार की विकसित प्रौद्योगिकी नहीं थी, तो जो उनके लिए जो पश्चिमी देशों से मंगाई जा रही जो प्रौद्योगिकी थी उसकी लागत कम होगी, यानी कि उससे कम कीमत पर उन्हें दिया जाएगा या उन्हें बेचा जाएगा। अल्प विकसित देशों की अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थाओं में भूमिका बढ़ाई जाएगी और जो अल्प विकसित देश थे, जो गरीब या कमजोर देश थे, उनकी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहायता आर्थिक संस्थाओं में भूमिका बढ़ाई जाएगी, यानी कि उनकी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थाओं में भूमिका यानी कि उनका सहयोग बढ़ाया जाएगा। नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? गुटनिरपेक्ष आंदोलन में शामिल अधिकतर देशों को अल्पविकसित देशों का दर्जा मिला, यानी कि बच्चों जो गुटनिरपेक्ष जो गुटनिरपेक्षता को जिन देशों ने अपनाया था, यानी कि जो देश पूर्वी खेमे में भी नहीं गए और पश्चिमी खेमे में भी नहीं गए, वह स्वतंत्र रहे, यानी कि उन्होंने गुटनिरपेक्षता को अपनाया, गुटनिरपेक्षता की नीति को अपनाया और वह उन्होंने तीसरा विकल्प चुन के वह अलग रहे। उनमें से अधिकतर जो देश थे उन्हें अल्पविकसित देशों का दर्जा मिला, यानी कि उन्हें वह कमजोर और गरीब देशों की श्रेणी में आ गए। यह देश आर्थिक रूप से पिछड़े एवं कमजोर देश थे और ये जो देश थे वो आर्थिक रूप से पिछड़े, यानी कि जो उनकी आर्थिक स्थिति थी वो खराब थी। इनके सामने विशेष चुनौती आर्थिक विकास की थी, अपनी जनता को गरीबी से निकालना। और इनका जो इनके सामने जो विशेष चुनौती थी यानी प्रमुख इनका काम क्या था, अपनी जनता को गरीबी से निकालना। बिना आर्थिक विकास के इन देशों को दोबारा गुलाम होने का खतरा, और अगर इनका आर्थिक विकास नहीं होता तो इन देशों को दोबारा गुलाम होने का खतरा था। इसी इसी समझ से नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का जन्म हुआ और इसी समझ से यानी कि इन देशों को बचाने के लिए या इन देशों की स्थिति को सुधारने के लिए नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की धारणा का जन्म हुआ। तो बच्चों, आज हमने पढ़ा POLITICAL SCIENCE राजनीति विज्ञान का पार्ट पहला, जिसका नाम था शीत युद्ध का दौर। अगले वीडियो में मिलेंगे बच्चों अगली अगले चैप्टर के।